नमस्कार साथियों, apical agri academy से मैं मनोहर धाकड़ आपका स्वागत करता हूं। साथियों, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि जो Bank of Maharashtra में AFO की जो पोस्ट आई हुई है, इस एग्जाम में इसका पैटर्न क्या है। और सबसे अच्छी खुशी की बात यह है कि AFO की एग्जाम के अंदर जो पुराने हमारे छात्र हैं, बहुत सारे छात्रों की समस्या है कि मैथमेटिक्स, रीजनिंग और इंग्लिश की बहुत अच्छी तैयारी नहीं होने की वजह से और एग्रीकल्चर का बहुत अच्छा नॉलेज होने के बावजूद भी बहुत सारे हमारे ऐसे छात्र हैं जो AFO की एग्जाम में क्वालिफाई नहीं हो पाते। लेकिन यह जो पोस्ट आई हुई है, इस पोस्ट की हम बात करें, स्पेशल ऑफिसर स्केल वन की जो पोस्ट है, Agriculture Field Officer AFO की जो पोस्ट आई हुई है, उसमें 50 क्वेश्चन जो आपको पूछे जाने वाले हैं वो पूरे के पूरे 100% आपके एग्रीकल्चर सेक्टर से ही पूछे जाएंगे। यानी कि हमारे यहाँ पर सबसे अच्छी बात यह है कि आपकी एग्जाम में जो क्वेश्चन आ रहे हैं वो पूरे के पूरे आपके उस सब्जेक्ट के आ रहे हैं जिसकी तैयारी आपकी बहुत अच्छी है। और जिन छात्रों का मैथमेटिक्स, रीजनिंग वाला पोर्शन या इंग्लिश वाला पोर्शन थोड़ा सा वीक होता है और एग्रीकल्चर में बड़े स्ट्रॉन्ग होते हैं, उनकी हमेशा से शिकायत रही है कि सर हम लोगों ने यहाँ पर मैथ्स, रीजनिंग, इंग्लिश तो बहुत अच्छे से पढ़ी नहीं है, तो हमें कहीं ना कहीं हमारे साथ में यहाँ पर थोड़ा सा ये कि एक चैलेंज रहता है कि हमें यहाँ पर प्री की तैयारी करना पड़ती है। लेकिन Bank of Maharashtra की यह जो वैकेंसी यहाँ पर आई हुई है, इसकी हम बात करें दोस्तों, लगभग इस पोस्ट की हम बात करेंगे तो कितनी सीटें हमारे लिए यहाँ पर है, अलग अलग कैटेगरी की हम बात करें जिसमें S C, S T, O B C, E V S और you are सबको मिला करके 100 सीटें जो हैं ये हमारे लिए यहाँ पर है। और क्वालिफिकेशन की हम बात करें तो एग्रीकल्चर स्ट्रीम से, एग्रीकल्चर की किसी भी स्ट्रीम से आपका यदि ग्रेजुएशन कर रखा है जिसमें 4 वर्षीय यानी कि 4 ईयर का जो आपका सिलेबस है वो आपने कर रखा है, फिर आप चाहे भले बी एस सी ए जी हैं, बी एस सी हॉर्टिकल्चर है, आप लोग फॉरेस्ट्री में है या फिर डेयरी टेक्नोलॉजी की हम बात कर लेंगे, तो एग्रीकल्चर स्ट्रीम में यदि आपका क्वालिफिकेशन है तो आप किसी भी प्रकार से इस एग्जाम को दे सकते हैं। और यहाँ पर हम बात करें कि ये एग्रीकल्चर में क्वालिफिकेशन की हम बात करेंगे तो साथियों 4 वर्षीय 4 ईयर डिग्री जो है आपकी वो होना चाहिए, चाहे फिर एग्रीकल्चर हो, हॉर्टिकल्चर हो, animal husbandry, veterinary science, dairy science, fisheries, pisciculture, agriculture marketing and cooperation, cooperation and banking, agro forestry, forestry, agriculture biotechnology, food science की हम बात कर लें, ये भी क्वालिफाई यहाँ पर हैं। एग्रीकल्चर बिजनेस मैनेजमेंट की हम बात करें, फूड टेक्नोलॉजी की हम बात कर लें, dairy technology, agriculture engineering, sericulture, इन सभी स्ट्रीम के साथ में अगर आपका जनरल कैटेगरी में 60% एग्रीगेट आपका होना चाहिए और एस सी, एस टी और ओबीसी के लिए 55% आपका जो एग्रीगेट है वो यहाँ पर मांगा गया है। तो एग्रीगेट जिनका जनरल कैटेगरी में 60% या उससे ऊपर है और बाकी कैटेगरी में एस सी, एस टी और ओबीसी के लिए 55% का अगर एग्रीगेट है आपका, तो आप यहाँ पर ये एग्जाम दे सकते हैं, इसमें आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। और सबसे अच्छी बात, सबसे अच्छी बात ये दोस्तों कि इस एग्जाम के अंदर Total number of question 50 question पूछे जा रहे हैं और इनका जो मैक्सिमम मार्क्स है वो 100 है, यानी कि एक क्वेश्चन जो है वो आपका दो नंबर का है। और इस एग्जाम की सबसे बड़ी विशेषता ये है कि यहाँ पर प्रोफेशनल नॉलेज यानी कि एग्रीकल्चर के जितने भी सब्जेक्ट, जितने भी डिपार्टमेंट हम लोग पढ़ते हैं, उसमें फिर एग्रोनॉमी आ जाएगा हमारा, हॉर्टिकल्चर आ जाएगा, उसके बाद में आप लोग यहाँ पर जेनेटिक्स एंड प्लांट ब्रीडिंग, उसका नॉलेज भी आपको यहाँ पर होना चाहिए। Dairy technology, livestock production, poultry farming, fisheries, agro forestry, ये जो सब्जेक्ट है हमारे, ये भी यहाँ पर पूछे जाएंगे। और एक बहुत अच्छी बात मैं आपको ये बता दूं कि अगर 50 क्वेश्चन हमारे एग्रीकल्चर सेक्टर के यहाँ पर आ रहे हैं, एग्रीकल्चर के अलावा और कोई सा सब्जेक्ट यहाँ पर नहीं पूछा जा रहा है, तो साथियों आपको ध्यान रखना है कि एग्रीकल्चर के जो क्वेश्चन होंगे, कुछ क्वेश्चन तो बहुत बेसिक होंगे, लेकिन कुछ क्वेश्चन बहुत अच्छे लेवल के भी यहाँ पर आएंगे, क्योंकि जो भी कंपटीशन है वो आपके एग्रीकल्चर के सब्जेक्ट के ऊपर ही है। और यहाँ पर मैक्सिमम जो स्टूडेंट हमारी तैयारी करेंगे उनका सबसे अच्छा जो कमांडिंग है वो एग्रीकल्चर के अंदर ही है। तो यहाँ पर बेसिक के अलावा आपको एडवांस नॉलेज भी यदि है तो आप डेफिनेटली यहाँ पर क्वालिफाई हो सकते हैं। तो अच्छी खबर यह है कि मैथमेटिक्स, मैथ्स, रीजनिंग यहाँ पर पूछा नहीं जा रहा है। प्योरली एग्रीकल्चर के क्वेश्चन, एग्रीकल्चर के अलग-अलग जो डिपार्टमेंट है उसके क्वेश्चन यहाँ पर आपको पूछे जा रहे हैं। और ऑनलाइन एग्जामिनेशन में नेगेटिव मार्किंग नहीं है, नेगेटिव मार्किंग नहीं है, यानी आपके पास में क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने का मौका ज़्यादा है। हम लोग रिस्क लेकर के भी अटेम्प्ट कर सकते हैं चूंकि नेगेटिव मार्किंग नहीं है। तो साथियों अच्छे से यदि एग्रीकल्चर को हम लोगों ने पढ़ रखा है, जिनका एग्रीकल्चर बैकग्राउंड बड़ा स्ट्रोंग है, बहुत सारे बच्चे ऐसे जिनका एग्रीकल्चर बड़ा स्ट्रोंग होता है लेकिन प्री क्वालिफाई नहीं कर पाते, तो वो AFO में क्वालिफाई नहीं हो पाते। लेकिन यहाँ पर चूंकि प्री का हेडक नहीं है, डायरेक्टली एग्रीकल्चर के क्वेश्चन आपकी एग्जाम में आ रहे हैं और वही आपको अच्छे से पढ़ करके यहाँ पर जाना है और आप क्वालिफाई हो सकते हैं। साथ में हम बात करें कि एप्लीकेशन की हम बात करें, आपको इसके फॉर्म को किस प्रकार से फॉर्म फिलअप आप कर सकते हैं। तो साथियों कैंडिडेट जो इसका फॉर्म भरना चाहते हैं उनको आप Bank of Maharashtra की जो वेबसाइट है इस वेबसाइट पर आपको विजिट करना है। देन आपको करियर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, रिक्रूटमेंट प्रोसेस, और वहीं पर ये जो आपका स्पेशल ऑफिसर स्केल 1 और 2 ये आपको वहां पर दिखाई देगा। वहां पर विजिट करके आप अपना फॉर्म जो है वो ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। और फॉर्म जब आप भर रहे हैं तो आपको ध्यान रखना है कि फॉर्म एक तारीख से आपके फॉर्म 1 सितंबर से आपके फॉर्म स्टार्ट हो गए हैं और इसकी जो लास्ट डेट है ऑनलाइन अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है वो 19 तारीख है, ये आपको ध्यान रखना है दोस्तों। तो फॉर्म भरना, खैर फॉर्म भरना हमारे लिए महत्वपूर्ण है, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण ये कि एग्रीकल्चर की तैयारी करने वाले छात्र कौन-कौन से डिपार्टमेंट पर ज़्यादा वेटेज देंगे। आपको यदि तैयारी करना है महाराष्ट्र की, Bank of Maharashtra की जो AFO की जो पोस्ट आई हुई है उसकी हम तैयारी कर रहे हैं, तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, यहाँ पर आपको एग्रोनॉमी सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा वेटेज किसी सब्जेक्ट का यदि है तो वह है आपका एग्रोनॉमी। तो आपको एग्रोनॉमी बहुत अच्छे से पढ़ना है। एग्रोनॉमी के अलावा आपको हॉर्टिकल्चर के बेसिक क्वेश्चन यहाँ पर आएंगे। तो हॉर्टिकल्चर जिसमें पोमोलॉजी और ओलेरिकल्चर और फ्लोरिकल्चर, यहाँ पर इनको पढ़ना पड़ेगा। देन उसके बाद में हम बात करेंगे यहाँ पर प्लांट साइंस, और प्लांट साइंस के क्वेश्चन जब भी आते हैं प्लांट साइंस, इसके अंदर genetics and plant breeding, cell and cell division, plant growth regulator, उसकी हम बात कर ले, प्लांट फिजियोलॉजी की हम बात करेंगे, फोटोसिंथेसिस, रेस्पिरेशन, ट्रांसपिरेशन। तो दोस्तों प्लांट साइंस का भी अच्छा खासा वेटेज यहाँ पर रहता है। उसके बाद में लाइव स्टॉक प्रोडक्शन, आपको लाइव स्टॉक प्रोडक्शन, पशुपालन, डेयरी और पोल्ट्री फार्मिंग, डेयरी और पोल्ट्री फार्मिंग यहाँ पर यह भी पढ़ना पड़ेगा आपको। फिशरीज, फिशरीज भी आपको यहां पर पढ़ना है। और एग्रीकल्चर के ये सारे सब्जेक्ट यदि हम पढ़ रहे हैं, इसके अलावा आपको पैथोलॉजी और एंटोमोलॉजी के बेसिक क्वेश्चन भी आपकी एग्जाम में आ सकते हैं, हमें वो भी पढ़ना पड़ेगा। एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग जो है वो भी आपको यहाँ पर पढ़ना है, एग्रो फॉरेस्ट्री भी आपको पढ़ना पड़ेगा। तो इस प्रकार से ये सब्जेक्ट जो है जिनका वेटेज बहुत ज़्यादा रहता है हर एग्जाम के अंदर, तो डेफिनेटली इनका वेटेज इस एग्जाम के अंदर भी ज़्यादा होगा। जिन छात्रों ने पहले तैयारी कर रखी है और एग्रीकल्चर जिनका बड़ा स्ट्रोंग है उनको तो सिर्फ रिवीजन करने की आवश्यकता है यहाँ पर, लेकिन जो फ्रेशर स्टूडेंट है अगर वो तैयारी करना चाहते हैं तो हम लोग अभी एक फ्रेश बैच 6 सितंबर से आरंभ करने वाले हैं और हमारा पूरा टारगेट रहेगा कि एग्रीकल्चर का बेसिक से लेकर के एडवांस वहां तक का जो सिलेबस है वो आपका कंप्लीट करवाया जाए। और चूंकि अभी इस एग्जाम की डेट नहीं आई है कि एग्जाम कब होने वाली है, तो हम ये मान के चले कि हमें कम से कम 2 महीने इसकी तैयारी करने के लिए मिलेंगे। हम लोग 2 महीने के हिसाब से पूरा प्लान करेंगे कि हमें पूरा कंप्लीट सिलेबस 2 महीने में पढ़ना है। उसके बाद यदि एग्जाम हमारी आगे बढ़ जाती है, एग्जाम अगर 3 महीने बाद होती है, 4 महीने बाद होती है, तो हमें रिवीजन करने का अच्छा मौका मिल जाएगा और एडवांस लेवल की तैयारी करने का भी हमें मौका मिल जाएगा। तो साथियों, जो भी छात्र हमारा ये ऑनलाइन कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं, जिसमें हम लोग Bank of Maharashtra के AFO की तैयारी स्पेशली हम लोग करवा रहे हैं, डेली 2 घंटे आपकी लाइव क्लासेस रहेगी। और हमारी लाइव क्लासेस से जुड़ने के लिए, हमारा ऑनलाइन कोर्स ज्वाइन करने के लिए आपको गूगल के प्ले स्टोर से apical agri academy का हमारा मोबाइल एप्लीकेशन जो है वो डाउनलोड करना पड़ेगा। और उसमें भी आप लोग पहले एक सप्ताह के लिए हमारे फ्री सेशन के साथ में हमारी लाइव क्लासेस का जो फ्री सेशन होता है उसको आप ज्वाइन करें। आपको लगता है कि हाँ, इनका जो फ्री सेशन हम लोगों ने ज्वाइन किया है वो रियल टाइम हमारी लाइव क्लासेस होती है, उसमें आपको जुड़ना है, जिसका अलग से कोई चार्ज नहीं देना है। आपको लगता है कि हाँ कंटिन्यू आपको यदि करना है, आपको हम लोग जो तैयारी करा रहे हैं आपको लगता है कि हाँ ये नॉलेज हमें प्राप्त करना है और इस लेवल का हमें तैयारी करना है, तो फिर आप हमारे साथ में जुड़ सकते हैं। लेकिन एक सप्ताह तक आपकी फ्री क्लासेस हमारे यहाँ पर चलेगी, लेकिन सारी क्लासेस हमारे मोबाइल एप्लीकेशन के ऊपर चलेगी। तो आपको गूगल के प्ले स्टोर से apical agri academy का हमारा एप्लीकेशन डाउनलोड करना है और वहीं पर आप फ्री क्लासेस ज्वाइन कर सकते हैं। और फ्री क्लासेस ज्वाइन करने के बाद एक सप्ताह के बाद में आपकी पेड क्लासेस भी स्टार्ट होने वाली है, तो आप वो भी ज्वाइन कर सकते हैं। और अधिक जानकारी के लिए स्क्रीन पर जो नंबर दिए गए हैं आप वहां पर संपर्क कर सकते हैं। लेकिन साथियों, अंत में मैं एक बार फिर कहना चाहूँगा कि एग्रीकल्चर सब्जेक्ट वाले वो स्टूडेंट जो हर बार मैथ्स, रीजनिंग, इंग्लिश का रोना रोते हैं कि साहब हम लोगों ने चार साल एग्रीकल्चर बहुत अच्छे से पढ़ा है लेकिन प्री की तैयारी नहीं की है, हमारा मैथ्स कमजोर है, हमारी इंग्लिश कमजोर है, उनके लिए बहुत ही स्वर्णिम अवसर है, गोल्डन चांस है यहाँ पर कि आपको प्री का कोई हेडेक नहीं है, सिर्फ और सिर्फ एग्रीकल्चर यानी कि टेक्निकल नॉलेज ही आपका यहाँ पर पूछा जा रहा है। और यदि आप एग्रीकल्चर फील्ड से हैं तो आपको एग्रीकल्चर का बहुत अच्छा नॉलेज होना चाहिए। तो आपके लिए एक बहुत अच्छा मौका है कि हम लोग यहाँ पर हमारे लिए इस वैकेंसी में ये AFO की जो पोस्ट आई है Bank of Maharashtra में लगभग हंड्रेड सीट ये जो यहाँ पर है दोस्तों, और स्केल वन की पोस्ट है, तो मैं तो कहूँगा कि एक बहुत अच्छा मौका मिला है आपके लिए, आप तैयारी कर सकते हैं। इस प्रकार से AFO की एग्जाम को लेकर के किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए आप लोग स्क्रीन पर जो नंबर दिए गए हैं उन पर संपर्क कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।